Hello everyone, this is Ratnakar Singh and welcome to R N Education Foundation. आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में कंप्लीटली व्यस्त होंगे। मैं रत्नाकर सिंह आप सभी का स्वागत करता हूँ एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel R N Education Foundation में, जहाँ पे हम पिछले वीडियोस में डिस्कस कर लिया था कॉन्सेप्ट के ऊपर। किसके कॉन्सेप्ट के ऊपर सर? कॉन्सेप्ट के ऊपर हमने डिस्कस कर लिया था क्वाड्रेटिक इक्वेशन के। क्वाड्रेटिक इक्वेशन के कॉन्सेप्ट में हमने कैसे सॉल्व करते हैं किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन को by the factorisation method, roots कैसे फाइंड करते हैं उस टाइप को हम डिस्कस कर लिए थे। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एनसीईआरटी का एक्सरसाइज 4.1। एक्सरसाइज 4.1 में क्या है, इक्वेशन बनाना है और क्या है, आइडेंटिफाई कर रहा है कि कोई कौन सा एक्सप्रेशन क्वाड्रेटिक इक्वेशन है कि नहीं है, तो उसको आप आसानी से कर सकते हैं। हमने पिछले वाले वीडियोस में डिस्कस कर चुका है वो सब, तो आपको इसमें आइडेंटिफाई करना है और थोड़ा सा इक्वेशन को फॉर्म करना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक जिसका नाम है क्या, एक्सरसाइज 4.1। आपके सामने क्वेश्चन दिख रहा है एनसीईआरटी का, पूरा एनसीईआरटी हम डिस्कस करेंगे। एनसीईआरटी का एक्सरसाइज 4.1 में सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, check whether the following are quadratic equation. इसमें से चेक करिए कि कौन सा क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और कौन सा नहीं है। तो सबसे बड़ी बात, सबसे पहले हमें इसको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। क्वाड्रेटिक इक्वेशन होने के लिए मैं एक, एक बार फिर से आपको कंडीशन बता देता हूँ कि क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होता है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन जो होता है वो किस फॉर्म का होता है, वो होता है a x square plus b x plus c is equals to zero के फॉर्म का, where a does not is equals to zero. मतलब a does not equal to zero का मतलब, मतलब ये वाला टर्म जीरो नहीं होना चाहिए, मतलब एक्स स्क्वायर वाला टर्म होना चाहिए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन यही होता था कि नहीं होता था? आप बोलोगे हाँ सर। अब जो इक्वेशन इस फॉर्म का होगा वो इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन होगा, अदरवाइज नहीं होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। आपके सामने पहला क्वेश्चन दिख रहा है, solution number first. Solution number first में पहला है क्या, पहले में लिखा है x प्लस वन का whole square, x plus one का whole square is equals to two x minus three. क्या काम करना है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का एक्सपेंशन आपको पता है क्या होता है, a a square plus b square plus two a b. इधर का मल्टीप्लाई किया टू एक्स माइनस थ्री हो जाए, माइनस सिक्स हो जाएगा, क्योंकि two two x minus six हो जाएगा। इधर ये एक्स स्क्वायर ये टू एक्स हो जाएगा और ये प्लस वन है, उधर वाला टू एक्स माइनस में इधर आ जाएगा और इधर आ जाएगा प्लस में सिक्स is equals to बातें जीरो के इक्वल हो जाएंगी। अब एक्स स्क्वायर तो है ही है, टू एक्स से टू एक्स कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे क्या बचा सिक्स प्लस वन सेवन बचा। क्या सर ये इस फॉर्म का है? बिल्कुल है, क्योंकि यहाँ पे एक्स स्क्वायर वाला टर्म है और यहाँ पे जो बी, इन्होंने तो थोड़ी बोला था कि बी की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, बी की वैल्यू जीरो हो सकती है। इसका मतलब ये इसको हम किस टाइप का लिख सकते हैं, इसका हम लिख सकते हैं इस टाइप का, है ना, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते? आप बोलोगे हाँ सर लिख तो सकते हैं। जब इसको इस टाइप से लिख सकते हैं तो ध्यान से देखना, अब ये इक्वेशन क्या हो गया, इक्वेशन जो हो गया वो A x square plus b x plus c के फॉर्म का इक्वेशन बन गया। तो आपका ये जो इक्वेशन है ऊपर वाला, ये क्या है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? अब आपको इसमें से एक क्वेश्चन और करना है, उसके बाद सारे क्वेश्चन आपको करने हैं, क्योंकि मैं एग्जांपल में ऑलरेडी आपको पहले बता चुका हूँ। इसमें क्या करना है, इसमें इसका मल्टीप्लाई कर लो तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस टू थ्री जा सिक्स माइनस माइनस प्लस टू, क्या हो जाएगा, प्लस टू एक्स हो जाएगा। ठीक है, इसको इरेज कर दें, आप बोलोगे यहाँ से इरेज कर दीजिए, इरेज कर दे रहा हूँ मैं, कोई दिक्कत नहीं। ये आपका इरेज हो गया, ठीक है, ये आपका इरेज हो गया। Solution number second, solution number second क्या है, ध्यान से देखते हैं। क्या है, x square minus two x is equals to क्या लिखा गया है, माइनस में टू और ये थ्री माइनस एक्स हो जाएगा। अब इसको फिर से वही काम करना है, इधर का तो कुछ करना नहीं, इधर राइट हैंड साइड का क्या करना है, राइट हैंड साइड को सॉल्व करना है। माइनस टू थ्री से हो जाएगा माइनस सिक्स और ये क्या हो जाएगा, प्लस में टू एक्स हो जाएगा, और ये हो गया आपका एक्स स्क्वायर माइनस में टू एक्स। ये इधर आएगा x square minus two x इधर है, वो भी माइनस टू एक्स इधर हो जाएगा, और ये plus six is equal to zero के बन जाएगा। यहाँ पे जो वैल्यू आई x square minus two x minus two x कितना हो जाएगी, माइनस में फोर एक्स, और minus four x plus six is equal to zero हो जाएगा यहाँ पे। अब ये आ रहा आपका इक्वेशन जो कि किसके फॉर्म का है, ये इक्वेशन जो है वो a x square plus b x plus c के फॉर्म के is equal to के जीरो के है। इसका मतलब जो given given equation is a quadratic equation. बात समझ में आ रही है? बिल्कुल आ रही है। इसको भी वैसे करना है, ये भी सेम हो जाएगा, सेम वैसे भी करना है। अब आपको मैं एक बता देता हूँ कौन सा, ये वाला बता दूँ, क्यूब वाले हैं जो बता देता हूँ, ठीक है, एक बता दूँ, बाकी सब आप कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर आ जा भाई, आने में इतना टाइम का है लगता है। फिर अपना आ गया ये क्वेश्चन नंबर सेवन्थ बताते हैं आपको। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ में क्या है, एक्स प्लस टू का क्या है whole cube is equal to two x x square minus में वन। सॉल्व करते हैं इसको, यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा एक्स का क्यूब प्लस एट और प्लस में three into x into two और x plus two is equals to हो जाएगा ये टू एक्स क्यूब माइनस में टू। कोई दिक्कत? आप बोलोगे नहीं सर कोई दिक्कत नहीं है। अब ये जो एक्स क्यूब है ये यहाँ पे रह जाएगा प्लस एट, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा। क्या हो जाएगा ये? सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स एक्स टू ज़ा twelve x is equals to two x cube हो जाएगा माइनस में टू, है ना। अब टू एक्स क्यूब इधर आएगा, कितना हो जाएगा एक्स क्यूब माइनस में two x cube, six x square है, सिक्स एक्स स्क्वायर ऐसे लिख देते हैं इसको, ये प्लस ट्वेल्व एक्स है प्लस एट और ये प्लस टू इधर आके जो इक्वल्स टू जीरो के बन जाएगा। बात समझ पा रहे हो? एक्स क्यूब में से टू एक्स क्यूब जाएगा तो माइनस में एक्स क्यूब बचा, इसका मतलब ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन साफ साफ नहीं दिख रहा है, लेकिन फिर भी हम लिख देते हैं सिक्स एक्स स्क्वायर और बारह आठ बीस दो बाईस, मतलब twenty two is equals to zero हो जाएगा। तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन नहीं है क्योंकि यहाँ पे हाईएस्ट डिग्री कितनी है, हाईएस्ट डिग्री जो है वो थ्री है। तो ये जो इक्वेशन आपके सामने दिख रहा है वो क्यूबिक इक्वेशन है। कैसा इक्वेशन है? क्यूबिक इक्वेशन। तो I hope आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। एक्सरसाइज 4.1 का पहले क्वेश्चन में हमने आपको तीन क्वेश्चंस बताए, बाकी आपको फाइव क्वेश्चन अपने आप से करने हैं। जो फाइव क्वेश्चन है वो बेहद आसान है क्योंकि इसमें से जो कुछ ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू डिस्कस करा चुका हूँ पिछली वाली वीडियोस में। तो वहाँ पे जाके देखिए, जो बच्चे नहीं देख के आए हैं तो सबसे पहले वाली वीडियो देखें ताकि उनका बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। ठीक है, चलिए अब डिस्कस करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या बोला है, चलिए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके पास है, represent the following situation in the form of a quadratic equation. मतलब आपके पास कोई सिचुएशन दिया गया है, इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। मीन्स सीधे सीधा अगर मैं बोलूँ तो ये एक आपको वर्ड प्रॉब्लम दिया है और वर्ड प्रॉब्लम को हमें इक्वेशन के फॉर्म में जनरेट करना है, तो उसको हम कैसे करेंगे। तो आपको बेहद आसान होगा, बेहद आसानी होगी सॉल्व करने में, क्योंकि आपने linear equation in two variable में अच्छी तरीके से इसको डिस्कस किया है। बस यहाँ पे जहाँ पे वहाँ पे टू वेरिएबल लेते थे, यहाँ पे वन वेरिएबल होगा, लेकिन क्वाड्रेटिक फॉर्म में हो जाएगा। वो ऐसा केस देंगे, आपका जो इक्वेशन बनेगा वो क्वाड्रेटिक इक्वेशन ही बनेगा। देखते हैं, देखिए, the area of a rectangle plot is 528 metre square, the length of the plot is one more than twice the breadth. ठीक है, अगर हम ब्रेथ को लेट कर लें, breadth, let breadth of rectangular garden या rectangular plot Rectangular plot is equals to x, तो ब्रेथ कितना हो जाएगा, लेंथ कितना हो जाएगा, जो लेंथ होगा तो कितना हो जाएगा, बोले हैं the length of the plot is one more than the twice of the breadth, मतलब टू एक्स से वन ज़्यादा हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, then length is equals to two x plus one. अगर इस केस में हो गया तो एरिया आपके पास गिवन है, क्या दिया गया है, एरिया जो कुल दिए हैं ये 528 मीटर स्क्वायर, ये मीटर में है तो ये भी मीटर में हो जाएगा। अब अगर एरिया जो इक्वल टू क्या होता है, एरिया जो इक्वल टू होता है length into breadth is equal to क्या हो जाएगा 528। बात समझ में आ रही है आप लोग यहाँ से बात तो समझ में आ रही है। लेंथ की वैल्यू कितनी है, लेंथ की वैल्यू है टू एक्स प्लस वन और ब्रेथ कितना है एक्स है, is equal to कितना हो जाएगा 528। इसको सॉल्व करते हैं, सॉल्व करते हैं means five, two x square हो जाएगा ये और प्लस एक्स और ये minus five hundred twenty eight is equal to zero. तो देखिए ये जो अपना वर्ड प्रॉब्लम था, एक केस स्टडी था, एक केस बेस था, उसको हमने एक इक्वेशन के फॉर्म में जनरेट कर दिया और वो इक्वेशन किस फॉर्म का है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन के फॉर्म का है। तो लाइकली हम ऐसे और भी क्वेश्चंस कर सकते हैं जो आपके एनसीईआरटी में गिवन है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो ले सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है, question number second, the product of the two consecutive positive integers is 306, we need to find the integers. हमें इंटीजर्स को फाइंड करना है, लेकिन हमें बस इक्वेशंस बनाना है, सॉल्व नहीं करना है, बस इक्वेशंस बनाना है। तो कॉन्सिक्यूटिव इंटीजर्स अगर let first integers is equal to क्या लेट कर लेते हैं एक्स, तो सेकंड क्या हो जाएगा, सेकंड इंटीजर कॉन्सिक्यूटिव के बाद मतलब एक्स के बाद एक्स प्लस वन आएगा। फिर क्या बोले हैं, product, product is equal to क्या आया है 306। तो प्रोडक्ट देख लो, x into x plus one is equal to three hundred six. यहाँ पे क्या हो जाएगा, x square, x into x, x square हो जाएगा plus x minus three hundred zero six is equal three zero six. ये आपका क्या हो गया, एक इक्वेशन बन गया। देख रहे हो कितनी आसानी से आप कर ले रहे हो क्वेश्चन। अरे मैं कर रहा हूँ तो मतलब आप ही कर रहे हैं, इसमें कुछ है कुछ नहीं है, बस आपको वही बेसिक चीज़ करने हैं। खुद आपको केस में बोलेगा जो जो कर रहे हैं बस वही करते चले जाइए, आपके सामने क्वेश्चन बन के तैयार हो जाएगा। घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इसमें कोई क्वांटम फिजिक्स थोड़ी लग रही है कि सर समझ नहीं आ रहा है, दिख नहीं रहा है कुछ, है ना। सब कुछ आसान है, बस आप सॉल्व करना, सॉल्व करने का मन तो बनाओ, है ना। ये भी होगा क्वेश्चन नंबर फिर थर्ड, थर्ड की बात करते हैं। Rohan's mother's is 26 years older than him. The product of their ages 3 years from now will be 360. We would like to find Rohan's present age. ठीक है, प्रेजेंट एज निकालेंगे, लेकिन अभी तो हमें सिर्फ इक्वेशन फाइंड करने के लिए बोला है, तो ठीक है निकालते हैं। Rohan's mother's age is 26 year older than him. Let Rohan's age is equals to x, तो म-, रोहन मदर एज कितना हो जाएगा, रोहन्स, रोहन्स मदर्स एज हो जाएगा कितना, कितना ज़्यादा है, 26 ईयर्स, तो x प्लस 26 हो जाएगा। अब क्या बोले हैं, 3 years from will now, from मतलब आज से 3 साल बाद, आज से 3 साल बाद, तो आज से 3 साल बाद रोहन की एज कितनी हो जाएगी, after 3 years, after 3 years Rohan's age कितना हो जाएगी, एक्स प्लस 3 हो जाएगी। आप बोलोगे हाँ सर बिल्कुल, आज, अरे आज मैं 5 साल का हूँ, 3 साल बाद 8 साल का हो जाऊँ, क्यों नहीं, क्यों नहीं, है ना। आ, 3 ऐड होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। सिमिलरली यहाँ पे क्या हो जाएगा, रोहन्स मदर्स एज कितना हो जाएगा, इसमें भी 3 ऐड होगा, रोहन्स मदर्स एज कितना हो जाएगा, x plus twenty six plus three कितना हो जाएगा, x plus twenty nine, x plus twenty nine, ठीक है। चलो ये हो गया। अब क्या बोले हैं, इसी पे बेस्ड एक केस दिए हैं, वो केस कैसा है कि प्रोडक्ट जो है उनका वो 360 हो जाएगा, means according to, according to problem क्या हो जाएगा, इन दोनों का प्रोडक्ट मतलब x प्लस थ्री और ये x plus twenty nine is equal to क्या हो जा रहा है, 360 हो जा रहा है। क्या हो जा रहा है, 360। अब इसको इक्वेशन के फॉर्म का कैलकुलेट कर लेते हैं, आपका आंसर आपके सामने होगा। X इंटू एक्स क्या हो जाएगा, x इंटू एक्स हो जाएगा आपका एक्स स्क्वायर, फिर x into twenty nine x twenty nine x हो जाएगा, प्लस थ्री एक्स और थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन और थ्री टू ज़ा सिक्स टू ज़ा eight is equal to three hundred sixty. ये वैल्यू हो जाएगी x square twenty nine x plus three x कितना हो जाएगा, थर्टी टू एक्स और ये इधर जाके वैल्यू माइनस में हो जाएगी, मतलब प्लस एट्टी सेवन माइनस में three hundred sixty is equals to zero. Ten minus seven कितना हो जाएगा, टेन माइनस सेवन हो जाएगा आपके पास थ्री, फाइव माइनस मतलब फिफ्टीन माइनस एट हो जाएगा सेवन, और ये हो जाएगा टू, माइनस टू सेवेंटी थ्री, और ये हो जाएगा थर्टी टू एक्स, और ये आपका आ गया x square is equals to zero. ये आपके सामने बन गया एक नया इक्वेशन। इसको आप फैक्टराइज करेंगे, एक्स की कुछ वैल्यूज आएगी। Due to the factorization, by the factorization method we can find the value of x. Then putting the value of x in any form, you will find the Rohan's age and Rohan's mother age. Okay, तो I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड तक हमने डिस्कस कर लिया। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर ऊपर ही होगा, है ना जी, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर फोर ऊपर ही है। क्वेश्चन नंबर फोर है, a train travels a distance of 480 kilometre at a uniform speed. If the speed had been 8 kilometre hour less it then it would have taken 3 hours more to cover the same distance. चलो आसान बात है, थोड़ा समझने की ज़रूरत है, ठीक है, बाकी कुछ है नहीं, बस समझना थोड़ा, चीज़ें आसान है। देखो स्क्रीनशॉट ले लिया करो, जो बच्चे स्क्रीनशॉट नहीं लो बैक जाके वीडियो को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है? A train travels a distance of 480 kilometer at a uniform speed. If the speed had been 8 kilometer less, then it would be have taken 3 hours more to cover the same distance with the speed of the train. Speed of the train मान निकालना है तो हम लेट करेंगे यहीं से कि let speed of the train is x kilometer per hour, x kilometer per hour, ठीक है। अब यहाँ से मैं आपको कुछ चीज़ें रिकॉल करवाना चाहूँगा। वो रिकॉल कौन सी चीज़ें करेंगे, आपको पता होगा कि स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, ठीक है। स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, आप बोलोगे sir distance upon time, distance upon time. अगर मैं बात करूं टाइम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, आप बोलोगे सर डिस्टेंस अपॉन स्पीड, हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ठीक है, स्पीड। लेकिन यहाँ पे जो केस फर्स्ट में क्या दिया गया है, केस फर्स्ट में, केस फर्स्ट में डिस्टेंस कितना है, 480 किलोमीटर है। तो टाइम को हम क्या लेट कर लेते हैं, टाइम को हम लेट कर लेते हैं टी वन।
जो टी वन आया वो डिस्टेंस कितना है 480, लेकिन अभी स्पीड कितना थी, अभी स्पीड कोई यूनिफॉर्म स्पीड थी, सपोज that हमने एक्स लेट किया है तो एक्स हो गया। अब केस सेकंड में क्या हो जाएगा, केस सेकंड में बोला है if the speed had been 8 kilometre less, अगर हम स्पीड को 8 किलोमीटर पर आवर कम कर दें तो डिस्टेंस तो सेम हो जाएगा, तो टाइम दूसरा आएगा कि नहीं आएगा? अरे भैया जब स्पीड कम कर देंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा, मतलब जो नया टाइम आया टी टू वो कितना आएगा, वो आएगा आपके पास डिस्टेंस उतना ही है 480 किलोमीटर, लेकिन यहाँ पे अब स्पीड घट के कितना हो गई एक्स माइनस एट, कितना हो गई एक्स माइनस एट। लेकिन इन दोनों का जो टाइम का डिफरेंस दिया है वो कितना दिया गया है 3 आवर्स। अब 3 घंटे ज़्यादा ले रहे हैं, इसका मतलब कौन सा टाइम ज़्यादा लग रहा है, ये टाइम ज़्यादा लग रहा है कि ये टाइम ज़्यादा लग रहा है? आप बोलोगे सर ये टाइम ज़्यादा लग रहा है, क्योंकि यहाँ पे स्पीड कम हो रही तो टाइम ज़्यादा लगेगा। तो यहाँ पे अगर हम टी टू और टी वन की बात करें, जो गिवन है T two minus T one is equal to क्या गिवन है आपके पास 3 आवर, क्या गिवन है 3 आवर। अब वैल्यू रख लेते हैं, इसमें आपका आंसर आ जाएगा, है ना, ये आपका गिवन है, गिवन है, है ना। अब यहाँ पे वैल्यू रखते हैं, आपका आंसर आपके सामने होगा। आपके पास जो वैल्यू आएगी वो आएगी टी वन, टी टू की वैल्यू है four hundred eighty upon x minus eight, ये माइनस फोर हंड्रेड एट्टी अपॉन क्या हो जाएगा x is equal to three. इसको सॉल्व करते हैं, कॉमन कुछ मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है कॉमन, 480 कॉमन मिल रहा है, one upon x minus eight minus one upon x is equal to three. Three से कुछ चीज़ें एलिमिनेट हो जाएंगी, थ्री वन ज़ा थ्री, ये सिक्सटीन, ठीक है, तो वन सिक्सटी हो जाएगा और अंदर आपका बचेगा x minus x plus eight upon में एक्स स्क्वायर माइनस में eight x is equals to one. बेहद आसान है, जिसको जिसको नहीं आया वो चुल्लू भर पानी में डूब सकता है, है ना, जिसको फ्रैक्शन सॉल्व करना नहीं है वो चुल्लू भर पानी में डूब सकता है। अब यहाँ पे एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, 8 कितना हो गया 1280 हो जाएगा, is equals to ये हो जाएगा उधर मल्टीप्लाई होके x square minus eight x. आपके सामने जो इक्वेशन आया वो x square minus eight x minus twelve hundred eighty is equals to क्या आया 0, क्या आया 0। ये जो इक्वेशन आया वो आपका क्वेश्चन नंबर 4 का इक्वेशन है, जो कि आपका जब यहाँ पे x की वैल्यू फाइंड करेंगे यहाँ पे तो आपकी स्पीड निकल जाएगी कि एक्चुअल में स्पीड कितनी थी आपकी ट्रेन की, यूनिफॉर्म स्पीड। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? तो आपको सीखना तो पड़ेगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बहुत आते हैं, बहुत क्या मतलब फिक्स हैं आने के लिए। हाँ, बस थोड़ा लैंग्वेज चेंज कर देगा, केस चेंज कर देगा, बाकी इक्वेशन तो उसमें भी बनेंगे, इक्वेशन को सॉल्व करना भी हम सीखेंगे और आगे सीखे तो है ही है, प्रैक्टिस करना है। और उस प्रैक्टिस को हम करेंगे क्या, फैक्टराइजेशन मेथड वाला। अभी वह हमें क्वाड्रेटिक फार्मूला मेथड पढ़ा नहीं है क्योंकि अभी नेचर ऑफ रूट्स पढ़ने हैं। तो आई होप यहाँ तक क्वेश्चन नंबर फोर तक आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अब हम, हमारा जो एक्सरसाइज 4.1 था वो यहाँ पे होता हुआ कंप्लीट, यहाँ पे क्या हो गया, कंप्लीट हुआ। तो जिन बच्चों को एक्सरसाइज 4.1 में कोई दिक्कत हो या फिर पहले क्वेश्चन में कोई क्वेश्चन ना हो रहा हो, सेकंड क्वेश्चन में अगर आपको कोई इक्वेशन बनाने में कोई दिक्कत हो रहा हो तो आप हमें कमेंट कर दीजिए, बाकी हम आपको उसका सोल्यूशन भेज देंगे, ठीक है, उसका लिंक दे देंगे, या फिर मैं उसको अगले वीडियो में भी आपको बता दूंगा डाउट। देखो भाई, अगर आपको सही से पढ़ना है तो आपको रिस्पॉन्स देना पड़ेगा, नहीं तो मैं भगवान थोड़ी हूँ कि मुझे पता चल जाएगा कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। वैसे आपको समझ में आ रहा होगा, लेकिन जिन बच्चों को दिक्कत है वो कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दा, कर दिया करिए, सर ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया, इसको फिर से डिस्कस कर दिए, तो उसको मैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से डिस्कस कर दूंगा, है ना। तो ठीक है, मैं तो यही मान के चल रहा हूँ आपको समझ में आ रहे हैं। अगर आपको समझ में आ रहा है तो भाई वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करो, और हाँ, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करिए, अपने ग्रुप में शेयर करिए, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे जो पूरा कंप्लीट एन सी ई आर टी की कराई जा रही है, इसके बाद आपको आर एस अग्रवाल वगैरह और वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी कराए जाएंगे, ठीक है। तो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए एक्सरसाइज के साथ, एक्सरसाइज 4.2 के साथ। तब तक के लिए शुभरात्रि, जय हिंद एंड बाय बाय।